कि नमस्कार दोस्तों आप सबोंका स्वागत है फिजिक्सियम में और मैं कल के लिए थोड़ा है टेंशन में हो कि कल जो पूरा वीडियो में ने सूट किया पूरे में लाइट का मुझा बैंड वजा हुए है ना तो मुझे आज फिर से सूट करना पड़ रहा है कल मैं दिन भ फिर फाइनली मैंने दस वजे रात को डाल करके मैं सूग गया और फिर पता नहीं मुझे रियलाइज वाग नहीं यह तो वीडियो बहुत क्वालिटी खराब है तो मुझे फिर सूट करना पड़ा है कोई बात नहीं दोस्त मैं आज ट्राइक कर रहा हूं बहुत अच्छे क ट्यूब लगया हुआ था है ना जो आभी आपको दिखनी रहा हुआ है ना फ्रेम में वो ट्यूब जब मैं चला रहा हूं तो यह अपर पोर्शन पे लाइट आ रही थी बट नीचे का पूरा का पूरा फेट कर देता था तो चलो ठीक है मैंने आज उस ट्यूब कोई सब्सक्राइब करो सब दोस्त हैं हम लोग है ना ताप मेरी बात समझे रहे होगे और मैंने पूरी की पूरी वीडियो आज फिर सुट किया एंगलर मोमेंटम की बहुत इंटेस्टिंग टॉपिक है और बहुत मज़दार टॉपिक अगर ये वीडियो खराब बन जाए तो आप लोग वह थोड़ा प्रोब्लम आएगा एंगलर मोमेंटम में बट मैं ट्राइ कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छे से सिखाने का और कुछ भी अगर आता है प्रोब्लम कि आपको और कुछ इंप्रोवाइस करना है कुछ अच्छी चीजिज आपको और है ना तो टॉप लिंग क्या होता है कि सपोज कर लेते हैं मेरे पास एक ब्लॉक है ना बहुत सिंपल सा कंडिशन है और बहुत आसानी समझ में आएगा यह जो ब्लॉक है मैं इसे एक टेबल पे रख दिया हूं और इसे हैं ना मैं कल भी यही बता रहा था कोई बात नहीं दोस्त मुझे भी थोड़ा आजीब लग रहा है कि मैं कैसे फिर से सूट कर रहा हूं उसे ही चलो देखते हैं कितने मिनट की वीडियो बनती है पिछले कल तो साइद मैंने 42 मिनट की वीडियो बनाए थी मैं चार वां वीडियो चोटा रखों और जादा जादा इसमें डालने कोसिज कर रहा हूं और यहां पर बॉड़क मैं रखा हुआ यहांपर बात समझना है बहुत सींपल सा चीज है माल देते हैं कि इसका लेंग होगया 3 मीटर का लेंध और यह लेंध आप 4 मीटर का यह सवाल नहीं है यह मैंने एक छोटा से जनरल कंशिप्ट मनाने करें आपको एक सिंपल सा कंडिशन मना दें चलो इसको भी नहीं हम A B माल लेते हैं यह लेंद होगे A और यह लेंद होगया B और इसका वेट होता है M G डाउनवार्ड और मैं अगर ऐसे फोर्स लगा था एफ ने चलो आउनसे अब भी आप देख रहो यहां पर लाइट आ रहा है यहां पर लाइट एर मैं इसको बंद करके जिए दीन में सूट करने में ठोड़ा एस अचला चले इसू है कि दिन में सूट करता हूं तो इतना जीए ना ज्या नासर लाइट आ जाता है और उसनाव से वीडियो पे थोड़ा असर पड़ता है ना आटिफिसल लाइट गुट फोर दिस टैप अप वर्क बिकास अनलाइट कभी प्रम वन तो प्ता नहीं क्या हो च्रुटिक इस जगह पे यहां इसका जो डैमेंशन है लेंथ है ब्रेथ है भी और हो सकता है कुछ है ना इधर का भी कुछ पोर्शन हो मैं उसे नहीं कौंट कर रहा हूं यहां पर लेकिन अगर मैं इसे एफ फोर्स देता सिंपल सा चीज है आप लोग पढ़े होगे इसका मास मालते अगर यहां फ्रिक्सर मगर भी है तो फ्रिक्सर हमारा इदर की तरफ लगेगा क्योंकि फोर्स इदर लग रहा है तो फ्रिक्सर लग और इस कारण से इस पर हम लोग जो एक्सलेशन लिखते थे वह जब निट फोर्स वाई टोटल मास में फ capital F minus small f by total mass m तो यहां से लिख सकते capital F minus में mu into n by small m capital F minus में mu into normal के जगा पे हम लोग mg लिख देते अब by total mass m लिख देते that's your acceleration क्या यह सही है इस condition के लिए no क्योंकि यह body depend करेगा कि accelerate करेगा कि topple करेगा topple मतलब हो गिया कि यह body के उपर मैंने जमीन पर रखा इसको ऐसे और इसका ब्यूस अफिसियंट है कि इस पर जैसे मैंने फूर्स लगा यह तक निदिका अरे कुछ हो गया फिर से देखो यह यह दूख ऐसे मैंने फूर्स लगा तक गिर गया फिर से समझवारे बातना यहां पर इसका नहीं समझे रहे हैं सेंटर पास यह होगा देखो तो यह जा रहा है उदर सेटर पास बीच को पूइंट जहां पर की पूरा मास को करते थे यहां पर मैंने एक body को रखा इस पर मैंने फूर्स लगा यह गूम गया टॉपल कर गया तो इसी को बोलते है टॉपलिंग के केस में क्या हो रहा है सबसे इंपोर्टन पार्टी है यहां पर समझने के लिए तो अगर मैं यहां पर देखूं इस body को तो जैसे मैंने फोर्स लगा यह बोली दो तो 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 यहां देखना धियान से धिखना है सिर्फ यह पूरा बोड़ी अभी क् hatte मिट्री को मैं रहा हूं भाछय तो बढ़ाते बढ़ाते देख रहों कि इसके-बॉडी में इधर के तरव सिफ्टिंग हो रहा है नॉर्मल का क्यों नॉर्मल सिफ्टिंग हुआ Whoa को ऑगर मैं इस body को दिखहूं थोड़ा सा अगें तो कुछ इस तरह का कंडिशन तीयार हो जाएगा तो Contacts तो यहां ना बन गया अगर यहांपर Contact बनेगा तो Normal Region तो मैं ऐसे लिखूंगा क्योंक frightened के हमारा नॉर्मल जो हम लोग दिश剛剛 से सीखते हैं कि अब कर देश만 हम लोग बंन समयता है समया आरा ना नॉर्मल यहीं जो ना यहां पर थो नहीं को नॉर्मल लगेगा तो यह नॉर्मल इधर की तरफ सिफ्ट हो गया है इसका मतलब यह हुआ इस पूरे कहानी में कि यहां पर जो अरे खूल जाओ तुमको भी आज ही तकलिप देना है यह जो हालत है यह एमजी ऐसे लग रहा है यह सब जैसे कव ऐसी बस एक चीज सिफ्ट हो गया हमारा नॉर्मल इधर इस कारण से यहां पर क्या होगा कि टॉर्क जिनेरेट हो जाएगा यह पूरा का पूरा बॉर्डी इस पॉइंट के बाट घुमने लगा आरे बसमझ में तो मैं यह चीज तो नहीं लिख पाऊंगा आरे बसमझ में ना यह चीज अब नहीं लगेगा क्योंकि यहां पर टॉर्क जिनेरेट हो रहा है आरे बसमझे ना तो टॉर्क के लिए हम क्या लिखेंगे इस पूरे कहानी पे इस पॉइंट के बाट हम टॉर्क generate नहीं होगा ना यह तो सीधा से दी axis के उपर सीधे वे पलग गया यह थोड़े नहीं घुमा पाएगा यह नहीं घुमा पाएगा घुमाएगा mg और घुमाएगा F है ना तो यह दोनों कारण कोई torque नहीं लेगा torque about normal plus torque by friction plus torque by force plus torque by mg यह इन चार forces है एक के अबाउट तो जीरो friction के कारण भी जीरो पलस में फोर से कारण यह clockwise में घुमाएगा तो मैं इसे लिखूंगा minus में F into perpendicular distance कितना हो जागा यह पूरा length अगर B है तिया length हो जागा B by 2 F into B by 2 mg वाले का mg force ऐसे लग रहा है और यह distance पूरा A अगर है यह यहाँ पर A लिखा हुआ है यह पूरा A है तिया लें तो होजागा A upon 2 mg into A upon 2 यह प्लस में होगा क्योंकि यह इसको clock sorry anti clockwise direction में घुमाएगा और यह वाला clock license में घुमाएगा यह हो गया टॉर्क अबाउट ओ तो टॉर्क अबाउट ओ कितना हो गया हमारे पास mg a upon 2 माइनस में fb upon 2 अगर मैं बोलूं यहाँ पर एक condition है अगर मैं बोलूं for no toppling अगर मैं इसको toppling नहीं करवाना चाहता हूं तो टॉर्क जो है उसको मुझे 0 करना पड़ेगा यानि घुमें ही नहीं अगर यह नहीं rotate करें इसकर मुझे टॉर्क तो 0 करवाना पड़ेगा ना बास सुझा रहे नों दोस्त ओके तो यहां से क्या बजाएगा fb by 2 is equal to mg a upon 2 तो यहां से मैं 2 से 2 cancel करवा देता हूं और यहां से मैं f equal to लिख सकता हूं mg a upon b आरे बसमझ में त्याने के f upon जो mg का value है वो आजाएगा मारे पास a upon b मुझे इस relation को hold करवाना पड़ेगा कि यह body topple नहीं करें आरे बसमझे ना तो आब उसी तरह से यह सवाल दिया हुए यह सवाल क्या दिया हुए कि find maximum angle theta for which block starts moving यहां पर theta का क्या value मैं दूँ यह पूरा block start कर जाए move करने के लिए दो सवाल है यहां पर चलो पहले copy करते हैं फिर आगे बात करते हैं तो देखते हैं ना यहां पर क्या हो रहा है कि यह जो पूरा का पूरा body है यह चार आए कि हमारा इधर की तरफ आए यहां friction दिया हुआ है तो मैं यहां से यह बूल रहें कि क्या हम theta दें कि यह start कर जाए move करने के लिए ऐसा कुछ हम लोग पढ़े हैं friction chapter में उसका नाम था angle of friction यह angle of ripos यह से कुछ था पढ़े है ना नहीं अरे यह से कुछ था ना वो चेक करते हैं यह है कि नहीं है ना बहुत अजीब चेप्टर है ना पता नहीं हो होना चीए कुछ और हो रहा है कुछ और है चुछ ठीक है देखते हैं इस पूरे कहानी थे सबसे पहले मैं इस body को फिर से बनाता हूं अब क्यूं मैं बोल रहा हूं कि यह ऐसा नहीं होगा सबसे पहली बात कि 45 डिग्री पर यह जो कह रहा है कि स्टार्ट करें का मूब करने के लिए हो सकता है कि 45 के पहले यह लुडग गया 45 पर पहुंचाया नहीं उसके पहले ही लुडग गया नहीं समझा रहे है जैसे मैं जी से खाओ अना इस सिस वो मैं ऐसे रहा हूं आर यह पूरा बोडी ऐसे रहा है कैसे राज अड Почему द Brady कि आप लुट herb लुड़ कि बात में पहुचेगा करए चलने के पहले लुडग करने से पहे तो ना मुझे यह चेक करना पढ़ेगा कि यह twal to नहीं कर लुढक तो नहीं अ लुटक तो नहीं is उसके यह बढ़ेगा इस के लिए पूरा बॉडी लुटक तो नहीं गया लुटकने के कंडिशन में क्या होगा मैं उसका एक फिर से एख पिक्छर बना रहा हू इन तो मुझे ये एंगल निकालना है थीटा मैं इस बॉड़ी का लुड़कने के कंडिशन पे एक फोटो बना रहा हूं दिखना ध्यान से सिर्फ यह जो पॉइंट आए का थोड़ा अगर लुड़कने लुड़कने को हो जाएगा तो यह पूरा पॉइंट थोड़ा ऐसे आजाएगा क्या थोड़ा ऐसे उठना है स्टाट हो जाएगा यानि कि नॉर्मल जो है यहां पर सिफ्ट कर जाएगा हमारा थोड़ा सा आरे वह समझे न क्योंकि यहीं पर आ गया जैसे पिछली केस में हमारा नॉर्मल कॉंटेक्ट राइट सैने मूव कर गया दिख इख क्योंकि इस वाले के उपर दो फोर्स लग रहे होते हैं एक तो इधर की तरफ एम जी साइन थीटा इधर की तरफ एम जी कॉस्ट थीटा अब नॉर्मल यहां पर से लगेगा फ्रिक्शन हम समाजी सकते हैं ऐसे ही लगेगा क्योंकि आपर म्यू है और यह पूरा बॉड़ी ऐसे लुड़कने लगेगा इसी के बाउट कुछ नहीं करना देश दुनिया वही है टॉर्क बाउट इस पॉइंट के बाउट हम निकाल लेते हैं अब बुलते हैं नहीं किटना होगा तो पहरे टॉर्क कॉन Virginia सकते है नॉर्य लगा सकता है एं-जी को संट्रम लगा सकता है एं-जी को सीटा लगा सकता है कि सांट थीटा है ना तौर्वार्मल क्योंकि एकिस से पास कर गिया यह जीरो होजाएगा अब पोर इस से पास क्यूं shopな Centa लुए और mg cos theta into 3 by 2 यह इसको clock visence में गुमाएगा तिसलिए आप पर दिखेंगा मैं इस दुनों को erase कर देता हूँ 0 0 है कोई दिकत नहीं होना चीह तो माइनस में mg cos theta into 3 by 2 अब पलस में mg sin theta into 2 क्योंकि यह clock visence में जागा और मैं इसे कहूंगा net torque about ओ अब मैं कहूंगा यह घूमें नहीं तो टॉर्क को क्या दिखूंगा फॉर प्रीवेंट टॉपलिंग टॉर्क एवाउट वो इक्कुल तो 0 हो जाएगा यहां से अगर मैं देखूं मैं कल यह गाना ने गा रहा था इस नया वीडियो में नया चीज है त्री वाइप पॉर इस इक्वल टू टैम थीटा आजाएगा नहीं आजाएगा और थीटा कब हो जागा 37 डिग्री आप लोग चेक कर ले ना मैंने पिछले वीडियों बताया था 345 वाले में कंडिशन 37 53 डिग्री वाला आ जाता है क्या यहां पर जो टॉपलिंग के लिए थीटा आ रहा है 37 डिग्री है लेसर देन 45 डिग्री है इसका मतलब यह हुआ 45 डिग्री पहुचेगा बाद में पहले 37 नहीं आ जागा और यह रोटेट कर जाएगा खतब मतलब यह बॉड़ी मूब नहीं करेगा टॉपल करेगा गूम जाएगा बात समझारी ना नहीं समझारी मतलब एक सिंपल सा चीज है यह बॉड़ी मूब करने के लिए चाहिए इ देगे रहा वह कोई भैस उस नहीं रहा ना मेरे वह भी तो कोई दिक्कत नहीं है यार इंसान पड़ते हैं सब चका चक आदमियों है ना सब दोस्तों नो टेंसा ओके तो थेटा का वेलू आगया हम एक छोड़ा सा बात समझ रहते हैं कि कैसे समझ में आया कि कोई बोड़ी है लुग magicANG मत्रा समझ लू है कि Žा कि टॉपलींग होगा अगर टॉपलींग कवध्यू ठेटा कव जोटा आ आगया अगर टॉपलींग का वेलू आ गया थीटा फिरिक्षान से पहले तो वह निकालना है जयादा है और यह जाधा आ गया तो टॉपल नहीं करेगा श्राइ करेगा आरिवा समझ में, ओके, कॉपी कर लो, अब आगे बात करते हैं, अंगलर ममेंटम पर, तो हमारा नेक्स टोपिक है, अंगलर ममेंटम, ममेंटम हम लोग पढ़े थे, किसी भी बॉड़ी का, जो अमाल लेते हैं, उसके पास वेलोसिटी है, और वो आकर के, किसी भी बॉ बॉड़ी के उपर मैं कुछ इंपैक्ट जेनेरेट करेगा, वो सिंपल सा अंगुलर, लिनियर ममेंटम था, वहां पर लिनियर ममेंटम कैसे थे, पी इक्वल टू, मास इंटू वेलोसिटी, उसी तरह से, अगर कोई बॉड़ी रोटेट कर रहा है, ये रोटेट कर रहा है, ये रोटेट करते आया, प्राक मर, लगा, इंपैक्ट आया, उसके लिए कौन रिस्पोंसिबल है, एंगुलर ममेंटम एल, मास को यहां पर लिखते हैं, आई, वेलोसिटी का नाम है, ओमेगा, तो एल बराबर हो गया, आई, ओमेगा, कितना असान है, इंटान सिंपल एनाल ये एक हम लोग सीख लेंगे, ये बहुत असान है, जैसे आरे बहुत असान हो गया, आप अप बराबर है में लोग पढ़ेते, तो टॉर क्या था, आई इंटो अलफा था, जैसे काइनेटेक एनर्जी होता हा, हाफ अप, एम भी स्कोर, उसी तरह से ट्रास्रेशन वाला, उ जो ठीक है, इसको ऐरेज कर रहा हूं, तो एंगॉलर मोमेंट म इह होता है, कि किसी भी बॉडडी पर, रोटेट करतहा हा भाली किसी भी जगह पर, इंपक्त जो जिनेरेट कर रहा है, वह क्यों होता है, क्यों कि अशला है, तो पहले इसका डेफिणेशन मेंगते है, इस न dich मास पढ़े थे क्या? एक एक्सिस के बाउट यहाँ पर मास है डिस्टेंस आर है, तो ममेंट आफ क्या था इसका? M into R उसी तरह से ममेंट आफ ममेंटम लिखा हो है ना तो यहाँ पर अगर इसका ममेंटम इस बाले पार्टिकल का ममेंटम P है तो ममेंट इसका क्या हो जाएगा? P into R आरे बस सुझे ना तो L वेक्टर क्या हो गया? R क्रोस P यहाँ पर वेक्टर प्रोड़क्ट आ जाता है तो ऐसे निख लेते हैं It is वेक्टर प्रोड़क्ट of R वेक्टर and P वेक्टर तो L वेक्टर क्या हो गया? R into P R का मॉड P का मॉड into sin theta आ जाता है निख में into N gap एक direction perpendicular to R cross P है ना? तीसरा बात है It is always conceptualized about a fixed point ओके तो अगर मैं इसको erase कर दूँ यहां से एक चोटा सा चीज में बना देता हूँ जो कि समझ में भी आएगा X Y axis है और मैं चाहता हूँ इस point mass M को जिसके कि मैंने momentum P दिया हुआ है जिसका position vector R vector है इस vector पर जो मैंने P लगाया हूँ है तो इसका मुझे angle चाहिए है theta क्या दे ना tail to tail का angle आप चाहो तो head to head भी ले सकते हो क्योंकि पर्लेलोग्राम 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 का angle यह जो होता है वही यह होता है तो tail to tail का जो angle होगा माल लेते हैं दो vector ऐसे है तो tail to tail का जो angle है वही तो head to head का भी angle लाईगा जाद दिमाग नहीं लगाते tail to tail ही लेते हैं कौन दिमांग खराव करता हुट तो यह एंगल हो गया अब यह बॉड़ी अगर मैं देखो इस पी को मैं तोड़ देता हूं एक इदर की तरफ और एक इदर की तरफ तो जाएगा यहां से पी साइन थीटा इसे पी का कॉस तीटा क्योंकि जिदर थीटा उदर कॉस तीटा जि कौन घोमारा है पी साइन थीटा को सिरा अभाळ नहीं आई दोस्त कौन घोमारा और जोर से बलूंग जाएं मत तादी कायसे पेष्ट कारणिये पूरा बोल्डी कॉस तीटा इधर की तरफ लग रहा था तो यहां पर घुमाने के लिए कौन रिस्पॉन्झ के पॉस तो से बलोगे मोमेंटम पी साइन थीटा सिंपल सा इसलिए हम लिख रहे हैं आर बराबर आर इंटु पर्पेंडिकुलर अब पर्पेंडिकुलर क्या हो जाएगा मास इंटु इदर की तरह फेलोसिटी भी होगा तो मैं उसे लिखता हूं आर इंटु इसको या से रेस कर दे रहा आगया बात समझ में अब इसके कुछ SI यूनिट वगरे लिख लेते हैं थोड़ा थोड़ा SI यूनिट क्या हो जाएगा इसका केजी मिटेर स्कूरड पर सेकन्ट केजी मीटर इनुँ मीटर पर सेकन्ड या निक मीटर स्कूरड पर सेकन्ड और डिसके डामेंुशन क्या हो जाएंगे m l स्कूर t मैंनस में 1 असान हो गया कोई दिकत नहीं होना चीह चलो तो आप लोगे लिए टास्क है यहाँ पर एक कोश्चन दे रहे हैं Find Angular Momentum If R vector is equal to 3i cap minus 2j cap minus k cap and velocity vector 3i cap minus 2j cap plus में 4 minus 3i cap minus 2j cap plus 4k cap and mass जो दिया हुआ 10 kg का दिया हुआ तो क्या करना है इसमें हमको पता है R cross P करना है P मतलब mass into velocity हो जाएगा अगर मैं इसको solve करके थोड़ा से दिखा दू L बराबर हो जाएगा R vector cross में M into B vector मास को मैं बहार निकाल लेता हूँ यहां सुझेग R cross में B अब आपको पता है 2 vector का cross करने के लिए पहले निकाल लेना है मास से multiply कर देना simple scalar product आप लोग को इसको answer दे कर गे comment box में छोड़ देना है या Facebook के पेस पेर इसको copy का skill shot डालना है ना कोई दिकत मैं मेहनत कर रहा हूँ यार अप लोग के लिए थोड़ा तो मेहनत अपने लिए खुद करूँ हाना कोई दिकत नहीं होना चीए चलो copy करो फिर इसके आगे अच्छी बात सीखते है ना एंगुलर मोमिन्टम अबाउट पॉइंट अब प्रोजेक्शन ओ ठीक है अट मैक्सिमम हाइट मैक्सिमम हाइट यहां पर अरे बस समय ना एच मैक्स ही होता है इसका वैलू क्या हो जाएगा तो या तो वही यू स्क्वार साइन स्क्वार थीटा वाइट टूजी से निकाल लो या फिर बेरे पास थोड़ा दिमाग है आप लोग के पास भी है तो चुले एक काम करते हम लोग को पता है टैन कॉस्ट 37 डिगर इधर लगेगा इधर की तरह अपलगा टैन साइन 37 डिगर जिसका वैलू हम निकाल सकते हैं यह हो जाएगा मारे पास 8 मिटर पर सेकेंड यह हो जाएगा मारे पास 6 मिटर पर सेकेंड मैं बोलूंगा horizontally speed save रहता है यहाँ पर इसके पास velocity हो गया 8 मिटर पर सेकेंड vertical velocity हो 6 मिटर पर सेकेंड जो सबसे maximum height achieve करेगा वो इसी कारण करेगा तो h max का formula होता है u square by 2g due to this 6 into 6 by 2 into 10 2 3 6 3 5 9 by 5 मिटर है ना तो अब देखते हैं यहाँ पर पूछ रहा है इसका angular momentum यहाँ का mass into velocity चाहिए जो इदर की तरफ है और पर्पेंडिक्लर डिस्टेंस यह हो जाएगा क्या यह यह जाएगा velocity यह पर्पेंडिक्लर हमेक्स और यह जाएगा यू तो ल बराबर क्या हो जाएगा यहां से M भी पर्पेंडिक्लर into R तो मास्त दिया हो माल लेते 10 कीजी का यहां दिया हो है मास 10 भी पर्पेंडिक्लर कितना है एट और हमेक्स कितना है नाइन भाई फाइफ तूजाट टेन एट तूजाट शिक्स्टीन और इंट नाइन वान 44 केजी मीटर पर सेकेंड यह जाएगा कोपी कर लो फिर हम एक सवाल और लेते हैं माल लेते हैं कि एक सम्सिंपल सवाल है जो कि कभी है ट्रिपल में पूछा था बच्चावल सवाल है एक चोटा सा मास M दिया हुआ है यह भी वेलोस्टी जा रहा है है और ऐसे कुछ अजीब सा टैग्राम बना करके उसने दे दिया था ठीक है यह लेंथ एल दिया हुआ हुआ है और यह ले वेलोस्टी इदर की तरफ हमें चाहिए परपेंडिक्लर डिस्टेंस यह परपेंडियो एल है तो एंगलो ममेंटम क्या हो जाएगा M B into L खतम यह ट्रिपल लिम पुछा वागो सब्सक्राइब बात समझ में आगे एंगलो मोमेंटम कैसे निकाए बास हमें चाहिए M V R तो चलो इसके बाद बात करें रिजिट बॉड़ी के उपर जो पूरा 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 continuous बॉड़ी होगा हम उसके उपर बात करते हैं तो अभी हमारा है एंगलर मोमेंटम अप रिजिट बॉड़ी एक रिजिट बॉड़ी है हमारे पास इसका मास है M दिया हुआ और मैंने किसी भी पॉइंट के का एक छोटा सा मास हमने काट लिए DM और इस पर जिसका position vector हम कर रहे है R vector है जिसका length भी है और इस पर जो है इसका भी perpendicular जो है वो है B जिसका angular momentum L बराबर क्या हो जाएगा M B है ना जिसका मास है DM और इसका छोटा सा angular momentum DL का सकते हैं B perpendicular into R आर वह सुझे तो net angular momentum क्या हो जाएगा पूरे body का उसके लिए मुझे क्या चाहिए थोड़ा द्याम से देखना यहां पर DM हो गया velocity के जगह पर क्या लिख सकते हैं क्योंकि यह पूरा का पूरा body यह पूरा हो का पूरा body इस भी perpendicular के कारण यह भी perpendicular लिखे है हो सकता है भी लगेगा उसका भी इस पूरा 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 पाथ में घूमेगा अना इस पूइंट के बाट तो मुझे चाहिए भी sine theta यह omega speed से घूम रहा है तो भी बार रस्पीkiej मेगा भी बदाबर r downtown च्मीघ और आ इंटी ल और दिक्वार यह से Dsm in to r in to omega और ऑ है एक और यहाँ पर ना दिखाеньतों सिर्द कंटम επiforn consultant यह पार निए अन्युन होदि का drink आई लिएक्ट साहिए तो L बराबर हो जाएगा integral of omega बाहर जाएगा dm into R का इसकार यह हो गया हमारे पास I तो L equal to हो गया I into omega ओ माइगा और यही तो हम लोग पड़े थे आगे है समझ में कोई दिकत नहीं होना चीए कुछ बचा ही नहीं है कॉपी करो फिर एक छोटा सा चीज सीखते है अच्छा ला अफ कंजर्वेशन अप angular momentum पर भी बात कर ही लेते हैं साथ ही साथ अगर मैं बोलूँ यहाँ पर law of conservation angular momentum कितना बड़ा बड़ा वर्ड क्या था वहाँ पर जहुँं लोग law of conservation momentum पढ़ रहेते हैं तो किसी भी system पर जितना भी net external force लग रहा था अगर वो जीरो हो जाए तो हम कहेंगे उस system का जितना भी linear momentum था कंजर्व था यहाँ पर भी उसी तरह से बात है कि यहाँ पर फोर्स काम करता है तो यह अब मैं बोलूँगा कि अगर torque नहीं है तो वहाँ पर angular momentum हमारा कंजर उड़ रहेगा बहुत असान है always conserved आरिवा समझ में यहाँ कि जितना भी L initial होगा वो L final के बराबर हो जाएगा यहाँ कि हम कहा सकते हैं I initial omega initial जो होगा I final into omega final हो जाएगा आरिवा समझ में इसका मतलब यह हो गया कि I और omega यह हमारा हो गया constant इसका मतलब क्या हुआ अगर मैं आई बढ़ा दूँ तो omega को मुझे घटाना पड़ेगा आरिवा समझ में इस पर एक अच्छ अच्छ सवाल बनाते हैं और देखते हैं क्या धम्मांगेदर चीज है यह ओके कॉपी करो फिर बात करते हैं तो यहां पर क्या हो रहा है कि अगर माल लेते हैं कि मेरे पास एक एदम सिंपली समझना है कि हो क्या रहा है एक डिस्क है है ना बहुत असानी समझना है बहुत बहुत चोड़ा से एंदम सिंपल सवाल है एक डिस्क है हाना और इसका मास दिया हुआ एम और इसका रेडियास दिया हुआ र और यह सुरुवात में ओमेगा स्पीर से घूम रहा था क्या मैं यहां पर ही इसी कंडिशन पर इसका आवाज दो हम एक नहीं वाज आई नहीं रहा ओके हाप हो एम आर इसकार होता है मुझे सुलह पड़ गया ओमेगा ओमेगा होता है लाई हो गया यह हो गया हमारे पास अब क्या कर रहा है कि अगर मैंने एक डिस्क लिया है ऐसे एक और डिस्क मैंने इसके ऊपर जेंटली प्लेस्ट किया एक वर्ड है जेंटली जेंटली प्लेस्ट इसका मतलब यह ओता है कि मैंने इस दूसरे डिस्क का जिसका है कि मास मैंने बोला है M by 4 है नीचे वाले का तेम है ही रेडियस सेम है इसको मैंने उपर से रख दिया जेंटली मतलब यह हो गया कि इतना आराम से रख धीरे से रख इस पर कोई टॉर्क नहीं लगे अच्छा टॉर्क लग जाएगा तो एंगुलर ममिंटम कंजर्व नहीं रहेगा कितना अच्छा बात है अब मुझे आना है यहाँ पर omega final क्या हो जाएगा तो क्या निकालना है L F क्यो जाएगा IF omega F हो जाएगा IF क्या हो जाएगा इसका moment of inertia और इसका moment of inertia दुनों को जोड़ लेते हैं क्या हो जाएगा अब प्लस में दूसरे वाले कितना हो जाएगा half of MR square into omega final हो गया है ना और मैं कहूंगा क्या कि अगर यहाँ पर torque नहीं लग रहा है तो L initial L final के बराबर है है ना तो as torque equal to zero तो क्या बोलेंगे torque जितना भी external लग रहा है यह 0 है तो L initial बराबर हो जाएगा final के बराबर याने यह के बराबर हो गया तो क्या हो जाएगा है से MR square by 8 पलस में MR square by 2 into omega final बराबर हो गया MR square by 2 into omega और यहाँ से जाएगा 4 plus 1 5 MR square by 8 is equal to into omega final भी लिख लेते हैं यहाँ से MR square by 2 into omega हो जाएगा यह कट गया क्या यह 4 हो गया क्या इसका मतलब omega final हो गया हमारे पास 4 omega by 5 अब एक बात समझो हो यहाँ पर क्या मैंने moment of inertia इसका बढ़ाया क्या एक और डिस्क टाले moment of inertia बढ़ गिया है ओमेगा घटेगा गी नहीं घटेगा देखो गढ़ गया ना 80% तक गढ़ गया है ना 80 समझा था ना 5 से इसको डिवाट करें यह 0.8 आजएगा 80% तक omega इसका घट चुका है ना तो omega final is decreases by 80% है ना ओके तो इसको copy करो फिर अच्छे सवाल बनाते हैं अभी मैंने क्या किया है इस डिस्क को जैसा था वही है ना पीछे बाड़ा सा डिस्क रख दिये थे इस वार मैंने चार चोटे-चोटे मास M वाला ही जतना इसका मास है उतना ही चार मास को मैंने यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मैंने रख दिया Gently ही प्लेस किया यहाँ पर रड है Jungle देखते है ऐसे है न इस डिस्क के उपर मैंने 4 Masses रख़ दिये हुए है है न यहाँ पर एक Mass यहाँ रख दिये है सारे सारे पेरिफेरी पर रख यहाँ यहाँ अर और एक यहाँ पर रख दिये और सभी का डिस्टेंस हो गया R है जिसका मास है M, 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 M ठीक है? सवाल सॉल अच्छे से करने के लिए M by 4 नहीं M ही रखते हैं क्या लिखते हैं एक काम करते हैं इसको capital M ले लेते हैं और इसको small M ले लेते हैं तो क्या omega L initial तो यही है बाद का क्या करना है सभी का moment of inertia निकाल करना है जोड़ देना है है ना तो यहां से क्या लिखेंगे L final equal to I final into omega final that is equal to I final कितना हो जाएगा डिस्का moment of inertia half of capital M R square plus में एक इस मास का moment of inertia कितना हो जाएगा M into R का square क्योंकि छोटा सा point mass है M into R का square हो जाएगा इसका सीधा नहीं हो जाएगा small M R square चार है क्या तो 4 से multiply कर देते हैं into omega final हो जाएगा और यह दोनों बराबर हो जाएगा तो यहां से क्या होगा यहां से by one कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा capital M R square plus 8 small M R square by 2 omega final is equal to M R square by 2 into omega आरे बसमझे ना यह से omega final का value क्या हो जाएगा 2 से 2 केंसे राउट हो गया R square से R square कोमा ना कट जाएगा तो omega final का value हो जाएगा capital M omega by capital M plus में 8 small M that's it copy कर लो फिर आगे बात करते हैं अब भी यहां पर एक लड़का है just like me है ना उसने क्या किया हुआ हुआ है कि दो किजी गदर मास एक दो किजी गदर मास लेकर के इसे करके एक rotating platform पर ऐसे घूम रहा है मैं दिख रहा हूँ पूरा अब तो दिखा हूँगा दिखा यह कुछ लग रहा है मुझे वो क्या नाम था चलो ठीक है वेसा ही कुछ हो रहा है और एक लड़का है शली साथ रि Timothy दालना कि अुंक हो डिया है यहां को से इनफोर्मेशन दिया यह कौत zie Carman 256 Dao आई आफ मैन प्लस में प्लेटफॉर्म का वेवलोड़ दिआ तेन Kजी मीटर सक्षार प्व कर ЛION कर लिए के है इसने क्या ऐसा अपना हाथ फोल्ड कर लिए 1 मीटर का आई यह उसने अपना हाथ फोल्ड गिया ता अब उसकी speed क्या हो जाएगे बाद में यह जाना है उसने कैसे fold क्या होगा ऐसे fold कर लिया होगा क्या ऐसे अब fold जो करता है उसने आधे लिंध तक करता है यह दिया हुआ हमारे question में है ना तो half of meter तक उसने अपने हाथ को फोल्ड गर लिया तो पूछ रहा है अब उसकी स्पीड क्या हो जाएगी एक सिंपल केस करते हैं हाथ ऐसे फैला बात मोमेंट आप इनर्शी क्या हो जोड़ना पड़ेगा और जैसे यह से फोल्ड कर लेकिन तो डिस्टेंस घटे का तो मोमेंट आप इनर्शी घट जाएगा अगर घटेगा तो उनको पता है कि आई ओमेगा जो है मारा वो कॉंस्टेंट है ना यहां पर कॉंस्टेंट तो अगर मैं कहूं कि आई घट गया तो मेंगा तो बढ़ाना पड़ेगा योग यह दोनों का प्रोड़क्ट तो इस और वेल्व पर जाना चीए यानिक वो जैस इसे घुम रहा था तो इसे ऐसे मुड़ेगा तो श्च्ट अओ मैंगोट इस इस इक्वान डू फाइनल फाइनल एड़ जाए का आई इनिसेल ओमेगा इस इक्वाइनल फाइनल सुर्वात में कौन-कौन घुम रहा है इसका मूमिंट अपिनर्या प्लेटपर्म के लिखेंगे इसका मुमिंट पिनर से लिखेंगे इसका मुमिट पिसरा लिखा हुआ वह मैनों प्लेटफॉर्म का 10 kg का ये पहले वाले बोड़ी का ये दूसरे वाले बोड़ी का शुरुवात में बाद में क्या है जब फोल्ड हो गया ऐसे ये तो नहीं न चेंज हुआ आदमी वहीं है प्लेटफॉर्म भी वहीं है ये दोनों वही रहा जाएगा बाद वाले में भी 10 वट इसका जो मास है ये 2 इंटू हाफ का स्कॉयर लिखना पड़ेगा ये हमार स्कॉयर प्लस में सेकेंड का भी 2 इंटू हाफ का स्कॉयर इंटू ओमेगा फाइनल अब इसको सॉल्व कर सकते है यहां से जाएगा 10 प्लस में 2 प्लस में 2 4 इंटू 10 इस गतिंगा इस 10 इंटू 2 प्लस में 2 प्लस में 2 प्लस में 2 प्लस में 1 हो गया इंटू अमेगा फाइनल यहां पर आजाएगा हमारे पास 14 इंटू 10 यानी कह जाएगा 140 by 11 is equal to omega final that's your answer okay तो समाजी में आई रहा है कि यह ज्यादा हो गया है ना 10 से बढ़ गया है दिख रहा है न 11 11 121 होता है 11 12 132 के असपास में होता है यह उसे बढ़ चुका है लगा आए लगा ओके देखते हैं अगे यह सवाल जो है जाई एडवांस 2015 का है और उसमें बहुत सिंपल सवाल पूछा गया जए एडवांस में देखते है एक रिंग है यह यहां पर लगा देते हैं न वैसे कुछ उसमें न मोटी च्टो च्टा अपर एक रस्टी में दोरी में डाल करके, वैसे कुछ एहां पर एक रस्थी है यह फिर थार है बंदा गॉल जो मासलेस है और उसमें यहां पर एक दो बीड लगा दिया गया, दोनों का मास दिया हुआ है, m by 8 का, यह, m by 8 यहां भी लगा दिया गया है, अब सुर्वात में omega से घुम रहा है, और दोनों मास यहां पर है, तो क्या मैं l initial लिख सकता हूं यहां पर, क्या जाएगा, i initial, omega initial, i कौन-कौन generate करेगा, पहले तो ring घुमेगा, ring का moment of inertia, m, r square, पलस में, इस beat का moment of inertia क्या हो जाएगा, होगा, axis से distance हाई नहीं, 0 पलस में 0, और omega से घुम रहा था, that's a very simple, finally क्या होता है, कि उसकी speed बदल देता है, 8 omega by 9, यहने कि speed घट जाएगे, बढ़ गया, घट जाएगा, अगर omega घट जाएगा, तो उससे क्या होगा, कि पहला वाला beat 3r by 5 distance पहुच गया, यहने कि m by 8 mass 2, 3r by 5 distance पहुच गया, दूसरे वाले का x distance पहुचा है, वो पूछ रहा है, x का value क्या होगा, क्या 3r by 5 होगा, अनसर हो जाएगा 3r by 5, कि गया गर इदर जाएगा, वो भी उतना ही जाएगा, आज एटी पूछा है, क्या करेंगे, l final निकालना पड़ेगा, i final omega final, i final कितना हो जाएगा, इसका moment of inertia, इसका moment of inertia, इसका moment of inertia, m r square plus में, इसका m into 3r by 5 का whole square, पलस में इसका, sorry, इसका मास हो जाएगा m by 8 na, m by 8 into 3r by 5 का whole square, m r square है na, second का हो जाएगा m by 8 into x का square, into बाद में घुम रहा है, 8 omega by 9 पर, इस दोनों को solve करना पड़ेगा, यहां से, तो क्या हो जाएगा, हमारे पास, m r square plus में 9 by 25 into 8, यानि के 200 m r square plus में m x का square by 8, into 8 omega by 9, that must be equal to this one, m r square into omega, और omega से omega कट गया, और r square तो नहीं कटेगा, m कट जाएगा यहां से, और इन सब को अगर हम solve कर लेंगे, तो हमको मिल जाएगा x का value मिल जाएगा, हमें 4 r by 5 आजाएगा, आप लोग को solve करके निकालना है, यह नहीं आया उतना, आरन समझ नहीं, तो 4 r by 5 आएगा, 3 r by 5 के बाराबर नहीं आएगा, यह दिकत, यह था, आज angular momentum, angular momentum conservation principle पे कुछ सवाल बनाया है, आप लोग देखो, NCRT में भी कुछ सवाल है, SCO में भी कुछ सवाल है, और फिर से, आप वीडियो, आज का थोड़ा मैं try कर आऊ हूँ, कि अच्छा करने का है ना, और साम में एक वीडियो अपलोड हो रहा है, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों का बताना है, मेरे काम को बताओ कि मैं क्या कर रहा हूँ, और keep love physics, और physics I am also, is that okay, मिलते हैं next day, बाई.